सो हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ एकदम मार्केट जैसी dhokla की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो एकदम ही सॉफ्ट एंड spongy होने वाली है और मुंह में जाते ही ये घुल जाता है। तो वीडियो पूरा एंड तक वॉच कीजिए और इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। So hello friends, welcome back to my channel. आप सभी का मेरे चैनल Vidspot Kitchen में फिर से एक बार स्वागत है। तो सबसे पहले हम ले लेंगे यहाँ पे आधा कटोरी पानी और फिर हम इसके अंदर डालेंगे चीनी। तो हमने यहाँ पे चार चम्मच चीनी डाला है, जिससे हमारा dhokla एकदम ही मार्केट जैसा बनेगा। फिर यहाँ पे डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। हमने यहाँ पे आधा चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। और अब हम यहाँ पे डालेंगे सिट्रिक एसिड, जिसको हम नींबू का सत भी कहते हैं। ये मार्केट में एकदम इजीली अवेलेबल हो जाता है। इससे ही हमारा dhokla एकदम ही सॉफ्ट एंड spongy बनता है। और अगर आपके पास सिट्रिक एसिड ना हो तो आप यहाँ पे नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक चम्मच की मदद से। हमें सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। चीनी जब तक पिघल ना जाए तब तक हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें डालेंगे हम एक चुटकी जितना हल्दी। हमें ज़्यादा हल्दी का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें बस एक चुटकी हल्दी का इस्तेमाल करना है। और फिर हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कटोरी बेसन। हमने उसी कटोरी का एक कटोरी बेसन का इस्तेमाल किया है। ये हमारा बारीक बेसन है और इसको हमने अच्छे से छान लिया था। ध्यान रखिए, dhokla बनाने के लिए हमेशा बेसन को छान के ही लीजिए ताकि उसके अंदर कोई भी गुठली या गांठ ना रह जाए। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक मिक्सर की मदद से। हमें यहाँ पे अभी कुछ भी ऐड नहीं करना है, हम पहले इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। हमें वन डायरेक्शन में इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और बाजू में एक बेल नोटिफिकेशन भी होगा, उसे भी दबा दीजिए ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हमेशा देखने को मिले सबसे पहले। तो अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। और अब हम इसके अंदर और आधा कप बेसन का ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे टोटल डेढ़ कप यहाँ पे बेसन का इस्तेमाल किया है और इसे डाल के भी हम अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। और अभी हमें यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है, तो हम यहाँ पे आधा कप पानी ऐड करेंगे और फिर हमें एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर बना करके तैयार कर लेना है। तो हम इसे अच्छे से वन डायरेक्शन में मिक्स करते हुए जाएंगे ताकि इसमें कोई भी गुठली या फिर गांठ ना रह जाए और इसमें कोई भी लम्स ना रह जाए। तो हम इसे अच्छे से एकदम परफेक्टली हम इसे मिक्स कर लेंगे और अच्छा सा एक पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। अभी हमें यहाँ पे ज़रा भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें एक परफेक्ट बैटर बना करके तैयार कर लेना है। और फ्रेंड्स, आपका dhokla भी एकदम परफेक्ट बने तो इसलिए आप पूरा वीडियो एंड तक वॉच कीजिए। मैं आपको छोटी से छोटे डिटेल्स देती रहूँगी जिसकी मदद से आपका dhokla भी एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगा। तो वीडियो को स्किप नहीं करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए।
अब आप देख सकते हैं हमारा जो बैटर है एकदम ही परफेक्टली रेडी हो गया है। इसमें कोई भी लम्स या फिर कोई भी गुठलियाँ नहीं है। तो आपको भी इसी तरह का परफेक्ट बैटर बना करके तैयार कर लेना है। और अब मैं आपको चेक करके बताती हूँ कि हमारा बैटर कैसा परफेक्टली है और आपको भी समझेगा कि आपका बैटर भी परफेक्टली हुआ है या नहीं। तो अब आप देख सकते हैं हमारा जो बैटर है चम्मच की मदद से एकदम ही नीचे जा रहा है। ये ज़रा सा भी इसके अंदर कोई भी लम्स नहीं बच रहा है और ये नीचे जाते ही पूरा मिक्स हो जा रहा है। और अब दूसरा तरीका बताती हूँ कि आप चम्मच के पीछे एक लाइन बना करके देखिए और ये जॉइंट नहीं हो रहा है, मतलब हमारा बैटर है एकदम ही परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। और हमारा dhokla एकदम ही मार्केट जैसा बनाने के लिए अब हम डालेंगे इसके अंदर चार चम्मच ऑयल। हमने यहाँ पे नॉर्मली रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है। चार चम्मच ही हमें ऑयल डालना है, ज़्यादा भी नहीं और कम भी नहीं। और ऑयल डालने के बाद हम इसे वन डायरेक्शन में अच्छे से घुमा लेंगे। हमें इसे अच्छे से फेंट लेना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए ऑयल में। तो दोस्तों हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और तब तक अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं फ्रेंड्स, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं भी एक स्टूडेंट हूँ और आपके लिए रोज़ वीडियोस बनाती हूँ, तो प्लीज़ आप आपका सपोर्ट दिखाइए। और अब अब हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच बेकिंग सोडा। यहाँ पे हमने बेकिंग सोडा डाला है और उसी साथ में हम डालेंगे एक चम्मच पानी ताकि ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। और ये स्टेज का आप ज़रूर ध्यान रखिए, हमें बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे कंटिन्यू एक से डेढ़ मिनट तक फेंटना है। हम इसे कंटिन्यू फेंटेंगे ताकि ये अच्छे से विप हो जाए। और जैसे जैसे आप इसे कंटिन्यू फेंटेंगे आप देखेंगे कि ये फूलने लगा है। हमारा जो बैटर है अच्छे से फूल जाएगा। तो इसे हम कंटिन्यू एक मिनट तक अच्छे से फेंट लेंगे। जितना हम हमारे ढोकले के बैटर को अच्छे से फेंटेंगे उतना ही हमारा dhokla अच्छे से जालीदार और एकदम ही सॉफ्ट बन करके तैयार हो जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं हमारा जो बैटर है एकदम ही अच्छे से फूल चुका है, ये डबल हो चुका है फूल के। और इसका कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं कितना अच्छे से ये फूल चुका है और ये हल्का सा पतला हो गया है, तो वो कोई बात नहीं। अब हम हमारा मोल्ड को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक स्टील का मोल्ड ले लिया है जिसके अंदर हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। हमने यहाँ पे रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है और एक ब्रश की मदद से हम अच्छे से चारों तरफ ऑयल फैला देंगे ताकि ये चिपके ना और अच्छे से निकल के आ जाए। और अब हम इसे अच्छे से ग्रीस कर चुके हैं और इसमें डालेंगे हम बैटर। हम यहाँ पे सारा बैटर अच्छे से डाल देंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा से जाली बन रहा है हमारे बैटर के अंदर। और इसी तरह हम सारे बैटर को डाल देंगे अच्छे से हमारे मोल्ड के अंदर। और स्पैचुला की मदद से एक्स्ट्रा बैटर को भी हम डाल देंगे इसके अंदर ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो जाए। और अब हम अच्छे से बैटर डाल देने के बाद हमें यहाँ पे इसे टैप करना है ताकि इसके अंदर कोई भी जो बबल्स हो, एयर बबल्स, वो निकल जाए और हमारा dhokla एकदम ही अच्छे से सेट हो जाए। तो इसे हम तीन से चार बार अच्छे से टैप कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे ले लिया है एक मोमो स्टीमर। आप चाहो तो इडली मेकर भी रख सकते हैं। उसके ऊपर हम डाल देंगे एक स्टैंड और रख देंगे हमारे मोल्ड को। और फिर हम इसको कवर करके ट्वेंटी मिनट्स के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे। हमें इसे स्लो टू मीडियम फ्लेम ही करना है।
और अब ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं, आप देख सकते हैं हमारा नाइफ़ एकदम ही अच्छे से हो गया है क्लीन। इसका मतलब हमारा dhokla एकदम ही अच्छे से सेट हुआ है और हमें dhokla को बीच में ज़रा भी ओपन नहीं करना, ट्वेंटी मिनट्स बाद ही चेक करना है। तो dhokla को रखते हैं साइड में ठंडा होने के लिए। और अब हम यहाँ पे ले लेते हैं एक छोटा सा कढ़ाई और उसमें डाल देते हैं दो से तीन टेबलस्पून ऑयल। और ऑयल गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच राई। राई अच्छे से चिटक जाने के बाद इसके अंदर हमें डालना है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता को हम अच्छे से वॉश करके तोड़ के डालेंगे। तो हमने यहाँ पे सात से आठ पीस कड़ी पत्ता का ले लिया है और उसे हम डाल देंगे इसके अंदर और अच्छे से चिटकने देंगे। फिर यहाँ पे डालेंगे हम दो हरी मिर्ची कटी हुई, इसे हम बारीक काट के डालें तो इसका टेस्ट एकदम ही अच्छा आ जाता है। और फिर हम यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक चम्मच की मदद से। और फिर इसके अंदर हम डालेंगे चीनी। चीनी आप ज़रूर डालिए। तो हम यहाँ पे दो चम्मच चीनी डालेंगे और अच्छे से इसे एक से दो मिनट तक भून लेंगे। हमें चम्मच की मदद से इसे हिलाते रहना है वरना ये चिपक सकता है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए जाएंगे। चीनी डालने से जो हमारा dhokla है एकदम ही टेस्टी बनता है, पानी में एकदम अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो चीनी ज़रूर डालिए। और फिर हम इसमें अंदर डाल देंगे पानी। हम यहाँ पे आधा कप पानी का इस्तेमाल किया है और अच्छे से हम इसे उबालेंगे। तो उससे पहले हम यहाँ पे डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। हमने यहाँ पे थोड़ा सा दो पिंच जितना नमक का इस्तेमाल किया है और अच्छे से इसे एक उबाल आने तक पका लेंगे। इसे हम अच्छे से उबाल लेंगे। अभी हम कर देंगे गैस को ऑफ और इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और तब तक हम जाते हैं हमारे dhokla की यहाँ पे। तो हमारा dhokla अच्छे से ठंडा हो चुका है और इसे हम अच्छे से डीमोल्ड करके कट कर लेंगे। तो आप आपके अकॉर्डिंग कितनी भी थिकनेस रखना है आप रख सकते हैं। हम यहाँ पे लंबा लंबा करके dhokla को काट लेंगे चम्मच की मदद से। सारे पीसेस को हम अच्छे से कट कर देंगे। और कट करने के बाद इसमें हम डाल देंगे हमने जो तड़का लगाया था वो डाल देंगे उसका पानी। यहाँ पे हम अच्छे से इसे बीचों बीच डाल देंगे ताकि ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर जाए। ये मुंह में जाता ही घुल जाता है, एकदम ही टेस्टी बनता है हमारा ये dhokla. खाने में एकदम ही लाजवाब लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं ऐसे मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। And thank you for watching and bye bye.